नमेशकार दोस्तों, एक बहुत दुखत खबर अक्सर आप सुनते रहते होंगे हर तीन महने पर पांच महने के बाद, मतलब कुछ महने पर रेगुलर हमें ये खबर मिलती है कि हमारा जो एक एरक्राफ्ट है वो क्रैश हो गया है, जादा तर क्या होता है जो पाइलेट है वो कि मित्ति हो जाती है, यहाँ पर आप देख सकते हो, आएफ मिट 21 बाइसन एरक्राफ्ट क्रैशेज दूरिंग ट्रेनिंग मिशन पाइलेट किल इन दी एक्सिरेंट, तो यहाँ पर कारण क्या है, क्योंकि अल्दो हम कह सकते हैं कि जो हमारी एरफोर्स है, वो किसी प्रकार कि कोशिश करेंगे कि प्रेजेंट में कितने स्कॉर्डरन है, अक्सर आप सुनते होंगे कि भारत जो एरफोर्स है, उसके पास स्कॉर्डरन की कमी है थोड़ी सी यहाँ पर जो एरक्राफ्ट चाहिए हमें, उतना प्रॉपर तरीके से नहीं है, तो exactly क्या आकड़ा है मैं आपको बताऊँगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं हूँ अंकित अगरवाल, और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राउम, फेस्बूक और विजबापर मेरे लेक्षे के हर पीडियाफ आपको फेस्बूक पर तो मिलेगी, प्लस साथ मे आप मेरा टेलिग्राम चैनल जोईन कर सकते हैं, अंकित अगरवाल ओफिशल, और जैसा कि आपको पता है कि UPSC का नोडिफिकेशन आ चुका है, आप अपने एक्जाम की त्यारी और बहतर अच्छे तरीके से करना चाहते हैं, तो आप हमारे स्टडी आइक्यू का UPSC कोर्स है, वहां के पासी जो है, बेसिकली क्या था, कॉमबैट ट्रेनिंग मिशन चल रहा था, जो ट्रेनिग अगर करते हैं, यहां पर हमारे पैलेट जो है, ताकि जब एक्च्छल कोई बाइचांस वार अगरा हो जाए, तो हम प्रिपेर रहें, इसके लिए किया जा रहा था, त हिसाब से, यह ग्रूप कैप्टन है, आई-फ के अंदर, और यहां पर आप देख भी सकते हैं, इंडियन एर फोर्स का स्टेटमेंट आया था, कि they express deep condolences and stand firmly with the family, और यह करीब कल 10-11 बजे के आसपास बताया जा रहा है, कि जब यह crash हुआ था, और हमेशा की तरह यहां पर court of inquiry जो है, वो order कर दी गई है, मैं आपको बता दूँ कि यह इस वर्ष का, अभी March का महना चल रहा है, यह इस वर्ष का second incidence है, पहला अगर आपको याद हो तो 5th of January, मतलब 2 महने के आसपास आप कह सकते हैं, इसी के अंदर यहां पर, Mid-21 Bison, same जो aircraft है, मैं आपको बता रहा राजिस्थान में जो सूरतगर एयर बेस है, वहां पर भी हुआ था, लेकिन उसमें एक अच्छी बात रही थी कि जो pilot है, वो eject हो गए थे, लेकिन कल वाला जो crash हुआ है, यहां पर pilot की जो जान है, वो चली गई है, अब देखें इसमें एक और चीज में आपको बताता Usually हम कई बार सोचते हैं कि कास ऐसा हो जाता, तो कुछ वैसा ही कल हुआ है, मैं आपको बताता हूँ कि यह court of inquiry बगर तो चलती रहेगी यहां पर, लेकिन मैं आपको बता हूँ कि यह जो particular pilot है आशिश गुपता जी, जिनकी मित्य हो गई है, यह posted से पहले tactics and air combat development establishment में, अब क्य होना था कि January के महने में ही यहां पर राजिस्थान में उनको shift होना था, मतलब February या January के आसपास उनको राजिस्थान भेजा जाना था, लेकिन क्या हुआ कि सूरतगर के अंदर जो January में crash हुआ था, उसकी वजए से उनका जो shift है, उसको एक बार के लिए delay कर दिया गया था, cancel क तो यह भी situation है, क्या काश अगर शायद वो shift हो गया होते, तो कल जो incident हुआ है, जिसमें हमारे pilot की जान गई है, वो शायद ना होना पड़ता, और जो 5th of January को crash हुआ था, उनका नाम था नितिन नयाल जी, लेकिन वो eject हो गया थे, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, तो यहां पर problem क्या है, यह तो हमने incidence के बारे में समझ लिया, problem यह है कि basically, यह एक तरह का vintage Soviet aircraft है, काफी समय से, 1970 से यह पूरा चलता आ रहा है, जो हम MIG-21 जो है, आज के date में इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब कि within 2 months के अंदर अगर 2 crash होते हैं, तो कही ना कहीं जो controversy है इसको लेकर, वो आप आपको बढ़ते वे देखने को मिलेगी, in fact मैं आपको बता दूँ, पिछले साल की ही बात है, हमारे जो air chief है, air chief, marshal, RKS, बदोरिया शाप, उन्होंने यहाँ पर इसको flow भी किया था, यह जो सूरतगर वाला आपका airbase है, वहाँ पर MIG-21 को खुद उड़ाया था और दिखा रहे होते हैं, तो यहाँ पर MIG-21 का ही क्यों आता है, once मैं आपको बता दूँ, एक समय था, जब यह बहुत बड़ा backbone की तरह काम किया करता था, लेकिन आज के rate में अगर आप देखोगे, तो 3 से 4 squadron जो है, वो करीब बचे है, exact नहीं पता, कहीं पर 4 लिखा है, कहीं पर 3 ल जाना जाता है, in fact, जो bala coat strike हुआ था, उसके बाद जो हमारा air skirmish हुआ था, पाकिस्तान के साथ, वो लोग आया थे हमारे border के पास, तो यहाँ पर भी MiG-21, जो हमारे pilot को capture कर लिया गया था पाकिस्तान में, तो उस समय भी यही वाला aircraft था, जिसमें यह crash हुआ था, तो यह स उसका service वगरा जैसी चीज़े हैं, वो हम उसको complete कर देते हैं, तो यहाँ पर यह कब तक replace किया जाएगा, क्योंकि अल्रेडी बहुत जादा पुराना हो चुका है, तो देखें, यहाँ पर अगर आप देखो कि तो बहुती जल्द हमारे पास एक squadron जो है, वो पूरी तरह से तेजस जेट का वो आ जाएगा, अल्मोस्ट आने वाला है, इसके अलावा, 100 से जादा और जो तेजस एरक्राफ्ट है, आपको पता है, यह इंडिजिनेसली बिल्ट किया गया है हमारे HAL के द्वारा, तो 100 से जादा का order जो है, वो अल्रेडी हमने दे दिया है, जो की एक त जैकली मुझे तो ध्यान नहीं, लेकिन कहीं पर 30 या फिर कहीं पर 33 लिखा हुआ था, तो इसी के आसपास कह सकते हैं, कि हमारे पास हैं, तो यहाँ पर practical तोर पर पूरी तरह से replace करना उतना जादा आसान नहीं होगा, और बताया जाता है कि 2022-23 तक शायद इसको replace कर दिया ज तो यहाँ पर 12s quadrants है, जो सुखोई 30M के आई है, उसका अगर आप आंकड़ा देखोगे इस समय, तो 12s quadrants है उसके, जिसने काफी हद तक जो MiG-21 है, उसको replace कर दिया है, और सुखोई काफी जादा better aircraft है MiG-21 के मुकाबले, यहाँ पर कोई भी आप aspect ले लो दोनों के बीच म हो गया, mission capabilities हो गया, in fact मैं आपको payload के मामले में compare करके बताऊं, तो सुखोई 30M के आई, 8.5 ton weapon का payload उठा सकता है, और वहीं जो MiG-21 है, यह सिर्फ 2 ton का payload उठा सकता है, तो यहाँ पर इन दोनों को अगर आप देखो कि तो एक तरह से combat के turns में, हर एक मामले में, आप कह सकते हो कि 1 सुखोई equals to almost 4 MiG-21, ऐसा यहाँ पर बताया जाता है, तो चलिए आप यहाँ पर देखते हैं कि total squadrons की क्या संख्या है, इस समय कौन-कौन से total aircraft हमारे Air Force के अंदर है, यहाँ पर आप देख सकते हो करीब 33 fighter aircraft squadrons है, एक squadron में मैं आपको बताऊं हमारे Indian Air Force के अंदर total 16 aircraft होते हैं, इसके अलावा उसी squadron के अंदर क्योंकि training वगर अकली चीज़ें के यह होती हैं, तो दो यहाँ पर trainer aircraft भी होते हैं, जो two-seater होते हैं जहाँ पर train किया जाता है, तो total 18 aircraft आप कह सकते हो, एक squadron में होता है, तो करीब आप कह सकते हो 500 से जादा total fighter aircraft हमारे देश के अंदर इस खबरों में, यहाँ पर हमारे पास 33 जो squadron है, इसके बजाय करी 42 squadron होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर सवाल आता है कि यह 42 squadron है, इसने यह किसने तै किया है, मतलब कि यह कब से चलता रहा है कि हमारे पास 42 होने चाहिए, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि जो हमारे industrial icon है, JR टाटा जी उनको Honorary to Start General I.F. की जो rank है वो दी गई है of Air Vice Marshal की तो मैं आपको बताओं उनको ये वाली post भी दी गई थी तो यहाँ पर 1960s में अगर आप देखोगे तो उन्होंने कमीटी को head किया था उस कमीटी के अंदर यहाँ पर study किया था कि चाइना पाकिस्तान हर तरफ कीज ये ऐसा बताया जाता है क्योंकि उस समय अलग requirement थी उस समय अगर आप देखोगे तो हमारे पास जो MiG-21 जो crash हो रहा है आज के date में वो तो था ही नहीं वो तो 1970s से start हुआ पुरा लेकिन 1960s तक अगर आप देखिए तो जो World War 2 में use किया गया था vintage US built liberator bombers उसका हम इस्तमाल करत जो कि अब retire करने वाला है यहाँ पर यह जितने भी aircraft है एक तरह से कह सकते थे आप strike के मामले में हो defense के मामले में हो सभी role को यहाँ पर MiG-21 के द्वारा अपनाया जाता था इसके अलावा almost all of them और उसके बाद से लगभग सभी retire हो गए है बस 3 या 4 मैंने आपको बताया squadrons को छोड़ कर यह सभी retire हो चुक है लेकिन present में क्या situation है कौन कौन से aircraft हमारे air force के पास है तो एक तो MiG-21 मैंने आपको बताया 3-4 हो गए squadron इसके अलावा जो jaguar है यह है हमारे पास France का जो mirage 2000 है यह है हमारे पास MiG-29 है हमारे पास सुखोई 30 MKI जो की काफी बहतर काम कर रहा है 12 squadron के आसपास है इसके अलावा यहाँ पर जो British Hawk है 2008 के बाद से यहाँ पर चार लिखा लेकिन 2008 के बाद से यह प्रॉपर तरीके से Indian Air Force में आ गया था आप कह सकते हो तो यह सारे aircraft है और आपको पता ही है कि अब जल्दी से जो Rafale है उसकी संख्या बढ़ती जा रही है और एक यहाँ पर वो भी आ जाने से हमारे जो strength है Air Force की वो बढ़ जाएगी लेकिन यहाँ पर एक सबसे बड़ा question आता है जैसा मैं आपको बता रहा था कि जो crash होते हैं तो क्या हमें इसको चलाना चाहिए क्योंकि मैं यही कह रहा हूँ कि हमारी Air Force compromise नहीं करती होगी लेकिन जब भ यहाँ पर आपके लिए एक question लेकर आया हूँ कि पिछले साल अभी तक का सबसे बड़ा Air Force के द्वारा यहाँ पर biggest airborne exercise कंड़ किया गया था उस exercise का क्या नाम था आप क्या बता सकते हो यह पिछले साल कंड़ किया गया था इसका जो right answer आपको पता है हमिशा की तरह आपको Instagram प आप पर जा सकते हैं I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा मिलता हूँ आपसे next time till then thank you very much see you soon